Hello everyone, welcome to my channel Kesari foods. तो आज हम बनाते हैं वेजिटेबल्स में स्पाइसी। आपने मटर पनीर, मटर मशरूम तो खूब खाया होगा, बट क्या आपने कभी मटर मखाना ट्राई किया है? तो कुछ तो अलग और नया टेस्टी सा लगेगा आपको। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो यहाँ पे हम सब्ज़ी की ग्रेवी के लिए पहले हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक इंच अदरक लिया है, एक हरी मिर्च है, सात से आठ लहसुन की कलियाँ हैं और सात से आठ काली मिर्च हैं। मिर्च अपने हिसाब से एडजस्ट करें। यहाँ पे एक टमाटर लिया है, थोड़े से बड़े साइज़ का है, आपके पास छोटे छोटे हो तो दो यूज़ करें। बहुत ज़्यादा भी ना करें, सब्ज़ी में खट्टापन ज़्यादा आ जाएगा तो फिर आपको अच्छा नहीं लगेगा। बस इन सबको डाल के हम बना लेंगे पेस्ट। तो हमारा पेस्ट तैयार है और फिर आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है, पैन में डाल देंगे टू टेबल स्पून घी और इसी घी में हम भून लेंगे मखाना। तो मखाने को हम अच्छे से रोस्ट करेंगे। मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है मेज़रिंग के लिए, इसी से सभी चीज़ों को हम मेज़र करेंगे। तो एक कप मैंने मखाना डाल दिया है, इसको अच्छे से रोस्ट करेंगे ताकि इसमें अच्छा सा क्रंच आ जाए। तो बस मखाना हमारा भुन के तैयार है, अब इसको हम चेक कर लेते हैं। ऐसे हाथों से तोड़ के देखिए वो ईज़िली टूट रहा है, क्रस्ट हो रहा है, तो हमारा मखाना रेडी है। तो इसको रखते हैं साइड में और फिर हम ग्रेवी की तैयारी करते हैं। तो तो ग्रेवी के लिए यहाँ पे मैंने सेम पैन यूज़ किया है। सेम पैन में डाल देंगे cooking oil three to four tablespoon और इसी में डाल देंगे अपने खड़े मसाले। तो खड़े मसाले में एक तेज़पत्ता लिया है, दो से तीन कटे हुए लहसुन लिए हैं, थोड़े से दालचीनी लिए हैं और एक छोटी इलायची लिया है और जीरा और एक हरी मिर्च है। इन सबको तेल गर्म होने पे इसमें डाल देंगे हम तड़कने के लिए और तब तक भूनेंगे जब तक कि ये इसमें से खुशबू ना आने लग जाए और कलर चेंज ना हो जाए। तो खड़े मसाले हमारे अच्छे से भून चुके हैं। तो यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, इसको छोटे छोटे से काट के हम तेल में डाल देंगे और इसको भी कलर चेंज होने तक भूनेंगे। तो यहाँ पे प्याज में अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है, प्याज हमारा भून के तैयार है। तो जो हमने टमाटर वाला पेस्ट बना के रखा था उसको इसमें डाल देंगे और इसको भूनेंगे। इन मसालों को तकरीबन दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पे भूनेंगे और जब ये मसाला थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा तो हम ऐड करेंगे अपने सूखे मसाले। तब तक इसको भून लेते हैं। नाउ टाइम टू ऐड सूखे मसाले। तो सूखे मसालों में मैंने हाफ़ टेबल स्पून देगी मिर्च लिया है। यहाँ पे आप लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। वन फोर टेबल स्पून डाल दिया है हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून डाल दिया है धनिया पाउडर। धनिया पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा ले लें और हाफ़ टेबल स्पून डाल देंगे जीरा पाउडर। इन मसालों को डाल के तब तक भूनेंगे जब तक कि मसाले से तेल ना छोड़ने लग जाए या फिर पैन ना छोड़ने लग जाए। तो तब तक हम बहुत ही ईमानदारी से मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से भूनते हैं मसाले को और फिर आगे की तैयारी करते हैं।
तो यहाँ पे मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं। मसाले पैन छोड़ना शुरू कर दिया है। ये साइन है कि हमारा मसाला जो है अच्छे से पक चुका है। तब इसके बाद इसमें डाल देंगे वन टेबल स्पून घी। आप यहाँ पे घी की जगह मलाई भी यूज़ कर सकते हैं, जो दूध पे होता है ना, वो मलाई डालें या फिर घी डाल दें। तो मैंने यहाँ पे घी का यूज़ किया है, घी डाल के अच्छे से मिला लेंगे और इसके बाद डाल देंगे अपना हरा मटर। अगर आप घी के जगह मलाई यूज़ करना चाहते हैं तो मलाई टू टेबल स्पून यूज़ करें। तो मैंने सेम कटोरी से हाफ़ कटोरी मटर लिया है, जिससे एक कटोरी मैंने मखाना लिया था ना, उसी कटोरी से हाफ़ कटोरी मटर ले लिया है। अब मटर डाल के एक से दो मिनट तक भूनेंगे, उसके बाद डाल देंगे पानी। तो पानी मैंने यहाँ पे इसी कटोरी से तकरीबन डेढ़ कटोरी पानी डाला है और मैं इसे चपाती के साथ यूज़ करूँगी सब्ज़ी को तो मैंने थोड़ा सा ग्रेवी को गाढ़ा रखना है। अगर आप राइस के साथ यूज़ करेंगे तो पानी का क्वांटिटी थोड़ा सा बढ़ा दें ताकि ग्रेवी थोड़ा सा पतला हो जाए। बस हमने जो मखाने भून के रखे थे उसको ऐड करेंगे और ऐड करके अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें डाल देंगे नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और नमक डालने के बाद हम इसमें एक उबाला आने तक वेट करेंगे और उसके बाद कवर करके इसको पकाएँगे। तो हमने बचा हुआ पानी जो था वो भी डाल दिया। तो टोटल डेढ़ कटोरी मैंने पानी डाला है इसमें। देखिए इसमें एक अच्छा सा उबाला आ गया है। तो बस अब फ्लेम को करना है बिल्कुल लो और इसको ढक के पकाना है तब तक जब तक कि मटर ना पक जाए, क्योंकि मखाना बहुत ही जल्दी पक जाता है तो मटर पकने तक का ही वेट करना है। तो ये देखिए सब्ज़ी कितना बढ़िया लाजवाब दिख रहा है ना। तो अब यहाँ पे डाल देंगे वन फोर टेबल स्पून गरम मसाला और वन टेबल स्पून डाल देंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को पहले तवा पे हल्का सा गरम कर लें, उसके बाद इस तरीके से क्रस्ट करके डालें तो इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। अब इन सब मसालों को डाल के लो फ्लेम पे एक मिनट तक और पकाएँगे और बस हमारा टेस्टी सा मज़ेदार सा सब्ज़ी रेडी है। और अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ केसरी फ़ूड को सब्सक्राइब करें, लाइक और कमेंट करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो हमारा सुपर टेस्टी सब्ज़ी बहुत ही अच्छे से पक के तैयार है। तो चूल्हे को करते हैं बंद और ले चलते हैं सर्व करने के लिए। I hope you like it. Thanks for watching. Enjoy.